Top four best Vivo smartphones under thirty thousand rupees. तो अगर आप इस Diwali Sale में अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज एक बढ़िया सा वीवो स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हो बट कंफ्यूज हो कि अभी के टाइम पे आपको कौन से वीवो स्मार्टफोन की तरफ जाना चाहिए, तो आज की इस वीडियो को प्रॉपर एंड तक देखिएगा, because आज की इस वीडियो में हमने टॉप फोर बेस्ट स्मार्टफोन्स को कंसीडर करा है जो कि आपकी विश लिस्ट में होना ही चाहिए अगर आप अभी के टाइम पे थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइस में एक बढ़िया सा वीवो का स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हो। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फोर्थ नंबर वाले स्मार्टफोन की, तो वो हमने रखा है उन लोगों के लिए जिनका जो बजट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज के अराउंड है और वो वहां पर वीवो का एक latest five G smartphone purchase करने की सोच रहे हैं, तो वो लोग परचेज कर सकते हैं वीवो की तरफ से आने वाले Vivo T three Pro five G smartphone को, जो कि आपको easily under twenty five thousand rupees देखने को मिल जाएगा। और ये इस बजट का one of the best Vivo की तरफ से आने वाला लेटेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन है। तो अगर डिटेल से हम बात करें Vivo T three Pro five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven Gen three का एक two point six three gigahertz पे clocked powerful octa core five G processor देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ maximum one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। एंड वहीं बैटरी के तौर पर आपको fifty five hundred M H की काफी कमाल की बड़ी बैटरी के साथ एटी वाट तक का फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको बैटरी के तौर पर भी स्पेसिफिकेशंस काफी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर six point seven seven inches की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty three hundred ninety two pixels की है। एंड यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो 50 प्लस एट मेगापिक्सल का काफी कमाल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से इजिली मैक्सिमम टेन एट्टी पी में सिक्सटी एफ पी एस पर अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर पाएंगे। वहीं आपको सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक काफी कमाल का सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन के भी स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज को जस्टिफाई करते हैं, तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, तो नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है अगेन वीवो की एक लेटेस्ट स्मार्टफोन को, जो कि आता है वीवो की तरफ से Vivo T three Ultra five G smartphone. और ये स्मार्टफोन अभी के टाइम पे आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइस में इजिली देखने को मिल जाता है। तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको इस बजट का वीवो की तरफ से आने वाला एक जबरदस्त परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन परचेज करना है, तो this smartphone is for you. तो अगर डिटेल से बात करें Vivo T three Ultra smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए बजट रेंज के अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि है मीडियाटेक डायमेंसिटी 9200 प्लस का एक three point three five gigahertz पे clocked octa core five G processor. इसके अलावा आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। वहीं पे अगर बात करें बैटरी की, तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की काफी कमाल की बड़ी बैटरी के साथ आपको यहाँ पर एटी वाट का फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि मेनली गेमर को ज्यादा अट्रैक्ट करता है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred sixty into 2800 पिक्सल्स की है और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 453 PPI pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको मैक्सिमम 120 ट्वेंटी तक का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं पे एट the end अगर बात करें फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में तो वो भी काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ पर 50 प्लस एट मेगापिक्सल का एक डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जहां से आप मैक्सिमम टेन एट्टी पी में अपनी वीडियोस को फुल एचडी में इजीली रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसके अलावा भी आपको 50 मेगापिक्सल का एक कमाल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा, तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। Then इसके बाद अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, तो नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाले Vivo V thirty five G smartphone को। और ये स्मार्टफोन आप अभी के टाइम पे आपको अट्ठाईस उनतीस हजार रुपीज की प्राइस पे देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको वीवो के we series से कोई स्मार्टफोन परचेज करना है अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज, तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। ये भी वीवो की तरफ से आने वाला एक लेटेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन है। तो अगर डिटेल से बात करें हम Vivo V thirty five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यह smartphone out of the box Android 14 पर वर्क करता है। एंड यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का two point six three gigahertz पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो बैटरी के तौर पर आपको यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की एक बढ़िया बड़ी बैटरी तो मिल ही जाती है। उसके अलावा भी आपको 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड हाँ, डिस्प्ले के तौर पर आपको six point seven eight inches की एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ twelve hundred sixty into twenty eight hundred pixels की सपोर्ट वाली डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि four hundred fifty three P P I pixel density पे वर्क करती है। एंड यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, ट्वेंटी एट हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ओवरऑल डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस भी आपको बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया ही देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद एट the end अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी प्लस फिफ्टी मेगापिक्सल का डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर ईजिली अल्ट्रा एच में रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपको 50 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। सो फोटोग्राफी फीचर्स भी आपको बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया ही देखने को मिल जाते हैं और वीवो मेनली कैमरा स्पेसिफिकेशंस के लिए जानी भी जाती है। Then इसके बाद अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के एक और नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, तो नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाले Vivo V forty five G smartphone को। और ये स्मार्टफोन आपको तीस इकतीस हजार रुपीज की प्राइस पे देखने को मिल जाएगा। और ये भी वीवो का अभी लेटेस्ट स्मार्टफोन है, तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। तो अगर डिटेल से बात करें हम Vivo V forty five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए एक powerful Qualcomm Snapdragon seven gen three का टू पॉइंट सिक्स थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें बैटरी की, तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की काफी कमाल की बड़ी बैटरी के साथ एट्टी वाट का सुपर फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। Then इसके अलावा आपको सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred sixteen to twenty eight hundred pixels की है। इसके अलावा यहाँ पर आपको H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, फोर्टी फाइव हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। एंड वहीं पे मैक्सिमम वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
इसके अलावा आपको फोटोग्राफी के तौर पर 50 प्लस 50 मेगापिक्सल का एक डुअल ईयर कमाल का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जहां से आप 4K quality में 30 FPS पर अपने वीडियोस को इजीली रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसके अलावा भी आपको 50 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ भी काफी कमाल का सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे top 4 best Vivo smartphone जो कि अभी के टाइम पे आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइसिंग में देखने को मिल जाते हैं। और अगर आप एक थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइसिंग में कमाल का वीवो स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हैं तो ये चार स्मार्टफोन्स आपकी विश लिस्ट में होना ही चाहिए। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।